नमस्कार। अगर आपको याद हो, हमारे यहाँ एक प्रधानमंत्री होते थे विश्वनाथ प्रताप सिंह। जब वो प्रधानमंत्री रहे तो उनको भारतीय जनता पार्टी बाहर से और लेफ़्ट पार्टियाँ बाहर से समर्थन कर रही थी। तो एक हल्का सा मजाक सा होता था कि ये ऐसी सरकार है जो दो बैसाखियों पर है और लेफ़्ट राइट लेफ़्ट राइट करती चली जा रही है। वीपी सिंह साहब ने झटके से एक फैसला किया कि मंडल कमीशन की जो सिफारिशें हैं उनको लागू किया गया। 27 परसेंट रिजर्वेशन सरकारी नौकरियों में और सरकारी इंस्टीट्यूशंस में, यूनिवर्सिटीज़ वगैरह में जो पिछड़ी जातियां हैं वो रिजर्वेशन कर दिया गया उठा के। इससे सारे भारत में बहुत तनाव फैल गया। तब भारतीय जनता पार्टी वालों को लगा कि ये तो हिंदू समाज जो है विखंडित हो जाएगा इससे। लिहाजा L. K. Advani ने एक राम रथ यात्रा प्लान की थी, वो शुरू की सोमनाथ से लेकर अयोध्या तक। अब हम बार बार कहते आए हैं और यही एक्सप्रेशन इस्तेमाल करते हैं कि एयर कंडीशन टोयोटा रथ पर की गई इस यात्रा ने अपने पीछे फिरका परस्ती का, सांप्रदायिकता का एक ऐसा काला जहरीला धुआं छोड़ा जो हमारे समाज का मुंह काला कर गया और जिसने हमारे समाज को बांट दिया, हमारे देश की राजनीति को बदल दिया। इससे भारतीय जनता पार्टी मजबूत हुई और आज के दिन उसी एजेंडा को लेकर जिसको लेकर आडवाणी चले थे, राम मंदिर का एजेंडा हो या हिंदुत्व का एजेंडा, आज के दिन भारतीय जनता पार्टी की अपनी सरकार केंद्र में भी है, राज्यों में भी है। लेकिन L. K. Advani अलग थलग पड़ गए हैं, अकेले खड़े हैं, उनके साथ आज कोई भी नहीं है। नवंबर में नब्बे साल के हो जाएंगे। इस उम्र में जो उनके अपने बनाए हुए लोग हैं, चाहे वो अरुण जेटली हों, चाहे वो नरेंद्र मोदी हों, अनंत कुमार हों, वेंकैया नायडू हों, सुषमा स्वराज हों, उनके साथ उस ढंग से एकजुट होकर इकट्ठे खड़े हुए नहीं हैं। उन पर क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी के चार्जेस लग चुके हैं। अब इसको क्या कहें, ये नेमेसिस अंग्रेजी का शब्द है, वो कहें कि जो कुछ किया था, आपका जो पास्ट है, आपका जो भूत है, आपका जो माजी है, वो आकर आपको पकड़ ही लेता है कभी ना कभी आपके दुनिया से जाने से पहले।
एक बहन ने तलवार देना अपने आप में इतिहास बनता है। बोलो श्री लालकृष्ण आडवाणी जी की सौगंध राम की खाते हैं।
L. K. Advani जिंदाबाद।
लोग कहते हैं कि आप अदालत का फैसला क्यों नहीं मानते? अदालत क्या इस बात का फैसला करेगी कि यहां पर राम का जन्म हुआ था कि नहीं हुआ था? आपसे तो इतनी आशा है, बीच में मत पड़ो, रास्ते में मत आओ।
जिन लोगों के हाथों पर खून है, चाहे वो सज्जन कुमार हों, चाहे वो टाइटलर हों, जैसा कि कथित रूप से कहा जाता है, अभी तक उनको सज़ा नहीं हुई है, फैसला नहीं आया है, कथित रूप से इसलिए कह रहा हूँ, लेकिन जिन लोगों के हाथों पर खून है, सारी उम्र उनकी इसमें बीत ही जाती है, व्यर्थ हो ही जाती है। जैसे जो लोग बेईमानी से, हेरा फेरी से, ब्लैक मार्केटिंग से, मनी लॉन्ड्रिंग से कुछ पैसा बनाते हैं और केसेस हो जाते हैं, तो वो केस ताउम्र उनका पीछा करते ही रहते हैं। ये उन लोगों के लिए सबक है जो सत्ता के मद में इतने अंधे हो जाते हैं कि उनको समझ में नहीं रहता कि अभी आने वाले साल बहुत हैं बाकी, कभी ना कभी तो पकड़े जाओगे, कभी ना कभी तो इंसाफ होगा। बहरहाल आज आडवाणी अकेले खड़े हैं और ये अकेले खड़े हैं उस रथ यात्रा के बाद जिसने अपने पीछे फिरका परस्ती के साथ साथ हिंसा का काला धुआं भी छोड़ा।
बच्चा बच्चा राम का, जन्मभूमि के काम का, बच्चा बच्चा राम का।
आज तो मैं सरकार को और सब लोगों को इतना ही बताता हूं कि अयोध्या में जिस स्थान पर भगवान राम का जन्म हुआ था, वहां पर मंदिर के निर्माण को कोई शक्ति रोक नहीं सकती और मंदिर वहीं बनेगा।
मुसलमानों के खिलाफ जो हिंसा हुई रथ यात्रा के बाद, वो जयपुर, जोधपुर, अहमदाबाद, बड़ौदा, हैदराबाद और कुछ और जगहों पर भी हुई। जयपुर ही में 23 अक्टूबर और 31 अक्टूबर के बीच 130 लोग मारे गए। के एम पानिकर का एक अनुमान है कि एक सौ छियासठ सांप्रदायिक दंगे हुए मुसलमानों के खिलाफ आडवाणी की रथ यात्रा के बाद, एक सितंबर से लेकर 20 नवंबर तक, जिनमें पाँच सौ चौंसठ लोग मारे गए थे। अब देखना ये होगा कि जब जैन हवाला डायरी में आडवाणी का नाम आया था, तब नरसिम्हा राव प्रधानमंत्री थे। सिर्फ एक डायरी में नाम आने पर आडवाणी ने संसद से इस्तीफा दे दिया था। इस दफे तो क्रिमिनल चार्जेस उन पर लग चुके हैं, वो जमानत पर बाहर हैं। क्या अब भी वो एमपी बने रहेंगे? देखना ये होगा। वक्त कैसे पंख लगाकर उड़ जाता है, पता ही नहीं चला। देखते देखते तीन साल बीत गए, भाषण सुनते सुनते तीन साल बीत गए, रैलियां देखकर तीन साल बीत गए, तरह तरह के इवेंट्स देखते देखते तीन साल बीत गए। लेकिन हुआ क्या तीन साल में, ज़रा उस पर भी निगाह डालना ज़रूरी है। बातों बातों में ही ध्यान बटा दिया गया और तीन साल बीत गए। इसलिए हम इस सीरीज़ कर रहे हैं कि तीन साल का ढिंडोरा सरकार पीटेगी। हम आपको एक काउंटर नैरेटिव दे रहे हैं। आज हम बात करेंगे डिजिटल इंडिया की। डिजिटल इंडिया भी प्रधान सेवक नरेंद्र मोदी ने बहुत धूमधाम से लॉन्च की थी। इसको लॉन्च किया गया था एक जुलाई सन 2015 को। इरादा ये था कि जितने भी गांव हैं भारत के, सबको एक ऐसी कनेक्टिविटी, ऐसी मोबाइल कनेक्टिविटी भी हो, वाईफाई कनेक्टिविटी भी हो, सब गांवों को इससे जोड़ा जाए टिल द लास्ट माइल, आखिरी मील तक। ये दरअसल स्कीम की शुरुआत हुई थी यूपीए के कार्यकाल में और इरादा ये था कि ढाई लाख गांवों को सन 2017 तक डिजिटाइज कर दिया जाएगा, उनको डिजिटल इंडिया से जोड़ दिया जाएगा। नाम डिजिटल इंडिया नहीं था, लेकिन ये था कि कनेक्टिविटी से जोड़ दिया जाएगा। प्रधान सेवक मोदी ने इसको 2017 के बजाय 2016 कर दिया कि हम उससे भी पहले कर लेंगे, लेकिन कुछ हुआ नहीं है। जो जो हुआ हम आपको बता दें, डिजिटल इंडिया की सबसे बड़ी समस्या जो आई है सामने वो है टैक्सेस को लेकर और रेगुलेशन को लेकर, कि इसको नियमित कैसे किया जाए और टैक्सेस किस तरह के होंगे। पहली समस्या ये है। दूसरा, जो पार्टीज सामने आएंगी इसमें अपना पैसा लगाने के लिए, भारत को इस सारी कनेक्टिविटी का छाता देने के लिए, उनके जो कॉन्ट्रैक्ट होंगे, ठेके होंगे, वो उसमें भी बहुत मुश्किलात आई कि किस तरह के कॉन्ट्रैक्ट हों, उससे और उसकी रफ्तार धीमी पड़ी। तीसरा, सरकार ने जो रिक्वेस्ट फॉर प्रपोजल्स का न्योता दिया था प्राइवेट पार्टियों को, प्राइवेट पार्टियों ने उसे लिया नहीं है, मंजूर नहीं किया है। बहुत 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 ही उनके कंसर्न्स हैं, सरोकार हैं टैक्सेस को लेकर, नियमों को लेकर, रूल्स एंड रेगुलेशंस को लेकर, उनको क्या फ़ायदा होगा उसको लेकर। इस वक्त भारत के पचपन हज़ार गांव ऐसे हैं जहां पर डिजिटल कनेक्टिविटी नहीं है। पचपन हज़ार गांव। एक चीज़ होती है हॉटस्पॉट। हॉटस्पॉट माने जैसे ये इलाका है सारा, ये बाहर का इलाका है सारा, एक ख़ास जगह पे एक हॉटस्पॉट बना दिया गया जहाँ से हम अपना वाईफाई कनेक्शन जोड़ सकते हैं। हमें 80 लाख हॉटस्पॉट चाहिए, क्योंकि जो पूरी दुनिया का जो स्टैंडर्ड है, जो स्तर है, वो ये है कि डेढ़ सौ लोगों के पीछे एक हॉटस्पॉट होना चाहिए। इस हिसाब से हमें 80 लाख हॉटस्पॉट चाहिए। अभी हमारे पास सिर्फ इकतीस हज़ार हॉटस्पॉट है। सिर्फ 28 परसेंट औरतें मोबाइल फ़ोन इस्तेमाल करती हैं। दूर दराज इलाकों में बिजली नहीं है, कनेक्टिविटी नहीं है। जितने लोग गरीबी की रेखा के नीचे रहते हैं उनसे उम्मीद नहीं की जा सकती कि वो मोबाइल फ़ोन भी इस्तेमाल करेंगे या वाईफाई इस्तेमाल करेंगे। डिजिटल इंडिया में जो रफ्तार आनी चाहिए थी, जिस तरह से इंसेंटिव देने चाहिए थे, वो नहीं दिए गए। मैं आपको कुछ और बताता हूँ। एक सबसे बड़ी बुनियादी ज़रूरत होती है डिजिटल इंडिया बनाने के लिए, वो है ऑप्टिकल फाइबर नेटवर्क की, यानी ज़मीन के नीचे जो तारों का जाल हो। एक तो पीएनटी कोएक्सियल केबल होती हैं, जो केबल्स होती हैं जो पुरानी पड़ गई हैं, जो टेक्नोलॉजी पुरानी है, पोस्ट एंड टेलीग्राफ की कोएक्सियल केबल। एक होती है ऑप्टिकल फाइबर, जिसके ज़रिए पूरा सिग्नल जाता है, इंटरनेट का सिग्नल जाएगा, दूसरी टेलीफोनी का सिग्नल जाएगा। उसका जो जाल होना चाहिए वो बहुत ज़रूरी है। और सन 2011 में यूपीए सरकार ने, जैसे मैंने आपको पहले बताया कि बीस हज़ार करोड़ की लागत से ढाई लाख गांवों को इस नेटवर्क से जोड़ने का फैसला किया ऑप्टिकल फाइबर के, जिसे 2017 में पूरा होना था, लेकिन प्रधान सेवक ने कहा कि नहीं, हम इसे 2016 में ही कर लेंगे। 2016 बीत गया है, आज की हालत क्या है हम आपको बता दें।
सिर्फ सैंतीस फीसद ऑप्टिकल फाइबर के जो केबल्स हैं, तारें हैं, वो बिछाई गई हैं, सिर्फ सैंतीस परसेंट। आज 2017 होने को आया है, आज के दिन तक ढाई लाख गांव हमारे कनेक्ट हो जाने चाहिए थे। इरादा ये था कि मार्च 2014 तक एक लाख गांवों को कनेक्ट कर दिया जाएगा और 2015 तक दो लाख गांवों को और 2016 तक अगले पचास हज़ार गांवों को। ऐसा लेकिन हुआ नहीं है। जितनी भी ग्राम पंचायतें नेशनल ऑप्टिकल फाइबर नेटवर्क से संबंधित हैं, जुड़ी हुई हैं, कनेक्टेड हैं, सिर्फ तेरह फीसद के पास इंटरनेट का कनेक्शन है। और ये वाला जो तेरह परसेंट है, फेज़ वन के लिए उसका सिर्फ छः परसेंट बैठता है ये, यानी सिर्फ तेरह परसेंट ग्राम पंचायतों के पास आज के दिन इंटरनेट का कनेक्शन है। दरअसल एक पुरानी कहावत है कि कोई भी सियाना जनरल एक साथ दस मोर्चे इकट्ठे नहीं खोलता। हमारे जनरल साहब ने, प्रधान सेवक ने इसमें सियानापन दिखाया या नहीं, ये आप फैसला करें, लेकिन एक साथ इतने सारे मोर्चे खोल दिए। Digital India, startup India, skill development India, make in India, gold bonds, Beti Padhao Beti Bachao, अच्छे दिन, बुलेट ट्रेन, स्मार्ट सिटीज़, इतने सारे ढेर सारे, मतलब कैसे सब कुछ बोल गए वो, कैसे वादे कर गए। तीन साल बीत गए हैं, जैसे मैंने कहा, पता ही नहीं चला, बातों बातों में तीन साल बीत गए, रैलियां देखते देखते तीन साल बीत गए, भाषण सुनते सुनते तीन साल बीत गए, सपने देखते देखते तीन साल बीत गए। हकीकत आपके सामने अब आ रही है। नमस्कार। आप देख रहे थे जन गण मन की बात। हम आपसे एक बार फिर इल्तिजा करेंगे, रिक्वेस्ट करेंगे कि आप यूट्यूब पर हमारे जो चैनल है उस पर सब्सक्राइब का बटन दबाइए, साथ में घंटी बनी हुई है, घंटी को दबाइए ताकि जब भी नया वीडियो अपलोड हो आपको खुद ब खुद सूचना उसकी मिल जाए।